Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो उम्मीद कर रहा हूं लास्ट लेक्चर आप लोगों ने देख लिया था, इसका पार्ट वन एंटीसाइकोटिक, और मैं आज लेके आ गया हूं इसका पार्ट टू, जिसमें हम लोग अपनी चार ड्रग्स जो बचे हुए हैं उनको कंप्लीट करेंगे। देखो जिसके ऊपर स्टार लगा हुआ है, इसमें इसका केमिकल नेम पता ही है, बता चुका हूं, एंड स्ट्रक्चर जरूरी है, ठीक है ना। इन तीनों में जरूरी नहीं है, लेकिन तब भी मैंने थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर दिया इसके अंदर। तो आओ स्टार्ट करते हैं। क्या पढ़ रहे हैं सबको पता है, antipsychotics, तो समझाने की ज्यादा जरूरत नहीं है। चौथी ड्रग हमारे पास क्या दे रखी है, sulpiride. Sulpiride क्या होता है? Sold under brand name Dogmatil. Market में ये डोगमाटिल के नाम से अवेलेबल है। It is an atypical antipsychotic. क्या है ये एटिपिकल एंटीसाइकोटिक? मींस इसको जब भी हम कहेंगे एटिपिकल एंटीसाइकोटिक, तो कल मैं बता चुका हूं ये सेकेंड जनरेशन एंटीसाइको-, antipsychotics के अंदर काउंट की जाएगी। एंड सेकेंड जनरेशन वाले क्या करते हैं, सीरोटो-, सीरोटोनिन डोपामाइन एंटागोनिस्ट होते हैं, यानी कि इन दोनों को क्या करते हैं, ये ब्लॉक करते हैं। इनका काम करने का तरीका काफी ज्यादा इफेक्टिव होता है। ये बिलोंग्स करते हैं बेंजामाइड क्लास को। इनके स्ट्रक्चर में क्या पाया जाएगा, बेंजामाइड पाया जाएगा। मेनली किसमें ट्रीटमेंट में, साइकोसिस के ट्रीटमेंट या साइकोसिस से रिलेटेड चीजों में ये इस्तेमाल होता है, जैसे कि साइजोफ्रेनिया, ठीक है, डिप्रेशन है, या sometime low doses to treat anxiety and depression. इसकी हल्की डोज कई बार इस्तेमाल की जाती है ट्रीट करने के लिए चिंता, अगर बहुत ज्यादा कोई सोच रहा है, या डिप्रेशन को। केमिकल नेम की बात करें तो देखो मैंने यहाँ पे इसको पहले से नेमिंग कर दी है, N one ethyl pyrrolidine two yl methyl two methoxy five sulfamyl benzamide. मैं इसको करने का तरीका समझा चुका हूं कैसे करेंगे। पीछे से पकड़ते हैं, मेन कंपाउंड क्या है, सल्फोमोइल बेंजामाइड। ये मेरी क्या है, पेरेंट चेन है, ढूंढ लो कहां पर है बेंजामाइड। तो देखो बेंजीन और अमाइड, पता है ना बेंजामाइड कैसा होता है। जो बेंजामाइड होंगे उनके अंदर एक खास स्ट्रक्चर मिलेगा, सी डबल बॉन्ड ओ और एन एच टू, यानी कि शॉर्ट फॉर्म में इसको बोलते हैं हम लोग सी ओ एन एच टू। ये जो सी ओ एन एच टू है इसको बोलते हैं अमाइड, और ये बेंजीन, ये कंबाइंड क्या बना, बेंजामाइड। बात समझ में आ रही है? ये कंबाइंड क्या बना, बेंजामाइड। क्लियर है? चलें आगे, कंबाइंड में क्या बन गया, ये बेंजामाइड बन गया है। आगे देखते हैं अब क्या है, समझते हैं इसको बात को। एन पर ये एन है, यहां पर हमने ये ले लिया एन, ये वाला एन, ध्यान रखना बेंजामाइड का एन है। एन पर क्या लगा हुआ है, वन पर, एन के वन पे इथाइल पायरोलिडीन। समझाता जा रहा हूं मैं, इसके नोट्स जो डिस्क्रिप्शन में है, चाहो तो उनको पहले निकाल के रख लेना सामने से, ठीक है।
ये वाला एन, ठीक है, इस पे क्या लगा हुआ, वन पे क्या लगा हुआ, इथाइल पायरोलिडीन। ये जो स्ट्रक्चर है one two three four five, N लगा हुआ है, इसको मैं क्या कहूंगा, पायरोलिडीन। और ये पायरोलिडीन जो है, ये वाला स्ट्रक्चर, ये जो पायरोलिडीन है, ये, ये जुड़ा किससे हुआ है, टू नंबर से जुड़ा हुआ है, तो ये आ गया क्या, टू और आगे आई, बताया था मैंने, मिथाइल इथाइल होता टू लग जाता है, ठीक है। वन पे इथाइल लगा हुआ है, ठीक है, इसके भी वन पर क्या लगा हुआ है, वन यहां से काउंट कर रहे हैं, इसके वन पर एक और ये दो, ये दो ग्रुप मिलके क्या बने, इथाइल बने। तो एन के वन पर क्या लगा हुआ है, वन इथाइल पायरोडिन टू आइल, ठीक है ना। फिर क्या बोल रहा है ये, मिथाइल, ओके, पायरोडिन आइल और मिथाइल ग्रुप हो गया मेरे पास। Then ये क्या बोल रहा है, टू मिथॉक्सी। अब आते हैं, ये इस तरफ आ गया, ये किस तरफ आ गया, ये इस तरफ आ गया, ये क्या कह रहा है, ये, ये देखो जरा, ये बेंजीन है, इसकी वन टू, टू पे क्या लगा हुआ है, मिथॉक्सी, मेथ और ओ, क्या लगा हुआ है ये, मिथॉक्सी। फाइव पे सल्फोमोइल बेंजामाइड, ये लगा हुआ है सल्फोमोइल बेंजामाइड एसओ, जैसे सीओ होता है ना, सीओ एन एच टू, ये क्या है, SO two N H two, sulfamoyl benzamide. Clear होगी बात ये। और ये जो सीओ एन एच टू है, ये मेरे पास कंबाइंड है क्या, ये, ये और ये मिलकर क्या बना रहे हैं, बेंजामाइड बना रहे हैं। तो स्ट्रक्चर समझ में आ रहा होगा, ठीक है। मेन मेरा कंपाउंड ये बेंजामाइड, ये देखो ये रिंग वाला स्ट्रक्चर, और ये, ये सी है ना, सी ओ एन एच, एक और एच है ना, होना चाहिए था, उसकी जगह पे क्या लग गया है, ये वाला ग्रुप आके लग गया है। क्लियर है बातें, क्लियर है। तो इस तरीके से इसका केमिकल नेम और स्ट्रक्चर को तुम लोग पढ़ोगे, क्योंकि इसमें स्टार लगा हुआ है तो इसके लिए ये इंपॉर्टेंट है। क्लियर है, आगे चलते हैं। Uses to treat schizophrenia, schizophrenia को ट्रीट करने के लिए stability and storage condition simple है, store in cool and dry place, it should be prevent from direct heat and light. Formulation की बात करें तो टैबलेट, कैप्सूल, सोल्यूशन तीनों के रूप में आ रहा है ये, ठीक है, tablet, capsule and solution. Brand name की बात करें तो डोगमाटिल के नाम से बहुत फेमस है, then Dolmatil, then Espiride and then Sulpor. Clear है बातें? तो बहुत ज्यादा टफ नहीं था। अब क्योंकि इसका बेसिक बातें तो हम कल डिस्कस कर ही चुके हैं, तो ये लेक्चर बहुत छोटा भी हो जाएगा, बहुत ज्यादा इसमें नहीं समझाना है। अब देखो अगला आता है हमारे पास olanzapine. Olanzapine sold under the trade name Zyprexa, ठीक है ना। इट इज एटिपिकल, अगेन वही लाइन आ गई, एटिपिकल एंटीसाइकोटिक, क्या आ गया ये, atypical antipsychotic use to treat schizophrenia and bipolar disorder. उम्मीद कर रहा हूं पहला लेक्चर देख लिया होगा, उसके अंदर मैंने सारे टर्म्स को अच्छे से डिस्कस किया है। नहीं देखा है तो उन लेक्चर को देख लो, ये सारे टर्म्स को मैंने पहले भी कहा था सामने रखना, जब भी ये टर्म बार बार आएंगे अगर भूल रहे हो तो उसको याद करते हुए चलना। बिलोंग्स टू क्लास, ठीक है, थाइनो बेंजोडाइजापिन, ठीक है, thieno benzodiazepine. It taken by mouth और बाय इंजेक्शन, ठीक है, माउथ टैबलेट के रूप में या इंजेक्शन के रूप में आता है तो हम इसको ले सकते हैं। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर की बात करें तो देखो यहाँ पर स्टार नहीं है तो हम ये पार्ट को जो है केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर इसको छोड़ सकते हैं, ठीक है। ये इसका स्ट्रक्चर है और ये इसका केमिकल नेम है, ऑब्वियस ही बात है, तुम लोग पढ़ना नहीं चाहोगे, बहुत ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि सबका करोगे तो, ठीक है। फिर भी थोड़ा सा बता देता हूँ मैं इसमें क्या है। सिंपल मेरे पास ये मेरे पास क्या हो जाएगा, मेन मेरे पास ये ग्रुप आ गया, ठीक है। इसमें क्या लगा हुआ है, टू मिथाइल, ठीक है, इस टू पे क्या लगा हुआ है, यहाँ मिथाइल लगा हुआ है, और फोर पर, इसके फोर पर है one two three four, four पे क्या लगा हुआ है, four methyl, one two three and four, मतलब यहाँ से काउंट कर लिया one two three and four. Four पे अगेन क्या लगा हुआ है, मिथाइल लगा हुआ है, पिपराजीन। ये कौन सा कंपाउंड है, पिपराजीन। वन आइल, ये वन से जुड़ा हुआ है तो one yl, then ten H, यहाँ पे हाइड्रोजन काउंट कर लेंगे एक दो तीन चार, तो टोटल कितने आ जाएँगे, टेन आ जाएँगे। थाई इनो, ये जो मेरा पास मेन कंपाउंड आ गया वो क्या आ गया, थाई इनो बेंजोडाइजीपिन, थाई इनो बेंजोडाइजीपिन। यहाँ पर जैसे दिखा रखा है ये टू और थ्री, ठीक है ना, then one और five, then one and one two three four, और ये क्या आ जाएगा फाइव। जो ग्रुपिंग है उसके बारे में यहाँ थोड़ा डिस्कस कर रखा है तो ठीक है, लेकिन ये अपने कोर्स में नहीं है तो चाहो तो इसको थोड़ा समझ लेना, अदरवाइज इसको यहाँ से हटा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे ये हटता है फिर कुछ बचेगा ही नहीं इसमें पढ़ने के लिए, ऑब्वियस ही बात है। तो हम लोग क्या पढ़ेंगे, इसकी जनरल बातें पढ़ लेते हैं, आगे आ जाते हैं। Uses to treat schizophrenia, bipolar disorder. Last के जो आज के टॉपिक में हम लोग जो सेकंड पार्ट टू में जो ड्रग्स कर रहे हैं ना, उसमें लगभग लगभग थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, सबके यूजेस, सबकी stability, storage condition, formulation, brand name थोड़े से अलग होंगे, तो ये सबके लगभग लगभग सेम मिल जाएँगे। ये जो जनरल स्टार्टिंग में आप एक इंट्रोडक्शन टाइप देना चाहते हैं तो वो सबका लगभग लगभग क्या मिलेगा, सेम मिलेगा। तो अच्छा हो जाएगा तुम्हारे लिए। ड्रग्स के नाम याद कर लो, क्योंकि सिर्फ केमिकल फॉर्मूला और स्ट्रक्चर तो सब में करना नहीं है इस बार, सिर्फ एक में करना था sulpiride, वो हमने कर लिया, तो ये हमारे लिए आसान हो गया। स्टेबिलिटी स्टोरेज कंडीशन की बात करें, it should be stored at room temperature, should not be stored at moist and damp area, simple बात। टैबलेट के रूप में अवेलेबल है, जिप्रेक्सा इसका नाम है, जिस ब्रांड नेम में सबसे ज्यादा ये मार्केट में अवेलेबल है, यह बहुत कॉमन है। ओके, quetiapine की बात करें, ठीक है, quetiapine sold under the brand name Seroquel, किसके नाम से बेचा जाता है ये, सीरोक्वेल के नाम से बेचा जाता है। It is an atypical antipsychotic, देखो वही सारी वर्डिंग रिपीट हो रही हैं, एटिपिकल एंटीसाइकोटिक यानी कि सेकंड जनरेशन है ये, ट्रीट करता है साइजोफ्रेनिया और बाइपोलर डिसऑर्डर को, कुछ नहीं बचा इसमें, ठीक है, कई सारे मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर को भी करते हैं। ये मैं यहाँ पे दे, दे दिया है, ठीक है, बट क्योंकि अपने कोर्स में इसके ऊपर स्टार नहीं लगा हुआ है तो हमको इसके बारे में नहीं पढ़ना है। तब भी अगर किसी को बहुत ज्यादा जानना है तो मैं बता दूं यहाँ पर कि ये मेरे पास क्या है, जैसे कि यहाँ पर इस बार थोड़ा सा कहानी पलट, पलट गई है। ये मेरे पास देखो पेरेंट नेम क्या है, इथेनॉल, वन और टू, ये क्या हो गया इथेनॉल। आगे आते हैं, इथेनॉल के इस तरफ क्या लिखा हुआ है, ओ और सी एच थ्री, ये क्या है, ethoxy, this is what ethoxy, तो यहां पे लिखा हुआ है इथॉक्सी, देन इथेनॉल, इथेनॉल मेरा मेन ग्रुप हो गया इथॉक्सी, इथॉक्सी के आगे क्या लगा हुआ है, ठीक है, ये मैंने लगा दिया मैंने यहां पर वन टू, टू पर क्या लगा हुआ है, फोर बेंजो, ठीक है, वन इथॉक्सी में एक चेन ये लगी हुई है, चेन के अंदर एक चेन ये लगी हुई है, तो सबसे पहले ये वाली चेन दे रखी है टू पर, टू के अंदर वन टू थ्री फोर, फिर फोर पर बेंजो, बेंजो बेंजो डबल बार हो गया बेंजो, ठीक है, बेंजो थायाजेपिन, ठीक है, ये क्या हो गया बेंजो थायाजेपिन, छह से जुड़ा हुआ है, छह से जुड़ा हुआ है तो सिक्स आइल, देन पिप्राजीन, पिप्राजीन किससे जुड़ा हुआ है, वन से जुड़ा हुआ है तो वन आइल इथॉक्सी और इथेनॉल, ठीक है। तो जस्ट प्रैक्टिस के लिए कि कैसे नाम इसका लिखा जा रहा है, तो प्रैक्टिस कर सकते हो कि बहुत सारी नेमिंग अभी आगे आने वाली है, तो एक चेक कर सकते हो, अच्छा पिप्राजीन दो एन लगे होते हैं उसको पिप्राजीन कहते हैं, अच्छा इसको ये कहते हैं, एन और एस लगा हुआ है तो ये क्या बन गया, बेंजोथायाजेपिन बन गया, एक एन और एस वाला था वो उसका नाम थोड़ा सा अलग था। तो स्ट्रक्चर्स को थोड़ा सा पहचानने की कोशिश करोगे तो स्ट्रक्चर के नाम से नाम जोड़ने, उसके अलावा और कुछ नहीं करना। चेन, चेन के अंदर चेन, चेन के अंदर चेन, अगर ये चीज थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लोगे तो बहुत सारे ड्रग्स आने वाले हैं, उनकी नेमिंग तुम लोग करना क्या हो जाएगी, आसान हो जाएगी। यूज की बात करें तो ट्रीट साइजोफ्रेनिया, बाइपोलर डिसऑर्डर और डिप्रेशन, कुछ नहीं इसके अंदर। स्टेबिलिटी वही सेम, रूम टेम्परेचर पे हमें स्टोर करना है, मॉइस्ट एरिया से बचाना है। टैबलेट कैप्सूल के फॉर्म में अवेलेबल है। सीरोक्वेल इसका क्या है, ब्रांड नेम है जो मार्केट में काफी ज्यादा फेमस है। एक इधर आ गया सीरोक्वेल एक्सआर, क्या आ गया सीरोक्वेल एसआर, एक इधर आ गया, उसी वजह से थोड़ी सी सेटिंग गड़बड़ हुई है और कुछ नहीं है। तो दो इसके ब्रांड नेम कौन से हो गए, Seroquel and Seroquel XR. XR क्या होता है, एक्सटेंडेड रिलीज, बहुत लंबे टाइम तक ये अपना असर दिखाती है। देन बात करें lurasidone. Lurasidone क्या है, sold under the trade name, किसके नाम से बेची जाती है ये, या मार्केट में अवेलेबल है, लतूड़ा नाम से अवेलेबल है ये। It is an antipsychotic drug used to treat schizophrenia, bipolar disorder. ये जो लास्ट की तीन मेडिसिन है ऑलमोस्ट सारी क्या है, सेम है, सारी चीजें लगभग सेम सेम है। Bipolar, in bipolar it may be used together with mood stabilizers. कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं जो मूड को स्टेबलाइज करती है, लाइक लिथियम एंड वेलप्रोएट, इसके साथ कॉम्बिनेशन में दे दी जाती है कई बार ये बाइपोलर डिसऑर्डर में। टेकन बाय माउथ, अब देखो यहां पर अगर मैंने इस वाले में लिख दिया है टेकन बाय माउथ, तो ये वर्ड तो तुम जितना अभी तक हमने पढ़ा है ना सब में ऐड कर सकते हो। It is taken by mouth, it is taken IV, it is taken IM, intramuscular. तो एक ही एक्स्ट्रा लाइन जोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, एग्जाम में अच्छे नंबर आएंगे हमारे पास। तो जो एक्स्ट्रा लाइन तुम्हें लगता है क्या इसी में लिखे, नहीं, ये टेकन बाय माउथ ये सब में ऐड कर सकते हो।
बात समझ में आ रही है? मेरे को जब ये समझ में आया तो मैंने इसको यहाँ पे ऐड करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है ना। तो तुम इसको कॉमन चीजें सब में लिख सकते हो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जो मेन चीज नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से तुम्हें समझनी है, that is your chemical name and structure और उसका फंक्शन। ये नॉलेज होनी चाहिए तुमको कि मार कभी कहीं पर हो, अच्छा फार्मेसी कर रखी है बेटा बताओ जरा ये क्या है, तो तुम उसको बता पाओ। बेटा बताना जरा ये स्ट्रिप देख करके ये किस काम में आती है, तो तुम उसको पढ़ो, अच्छा इसके अंदर lurasidone है, तो तुम बताओगे अच्छा अंकल आपको क्या ये दिक्कत है क्या, अंकल खुश हो जाएंगे, अरे वाह बेटा को सब पता है। बात समझ में आ रही है? तो सॉल्ट के नाम से है ना, कभी देखना स्ट्रिप के पीछे सॉल्ट के नेम लिखे होते हैं। सॉल्ट का नाम देख के तुम सामने वाले की बीमारी अगर बता देते हो तो तुम्हारी वैल्यू बढ़ जाएगी कि तुमने पढ़ाई करी है। ओके, आगे आते हैं। अब ये केमिकल नेम और स्ट्रक्चर तो खैर नहीं आएंगे ना कोई पूछता है। अब ये बड़ा खतरनाक है, इसका मैंने दे दिया, इसको छोड़ देना है ना। आर एस इसमें जो थोड़ा सा कॉन्फ़िगरेशन वाला पार्ट होता है वो भी है, आर एस करके भी है, इसकी नेमिंग है, तो इसको सिर्फ देखो देख लेना, छोड़ देना, इसका मतलब नहीं है, बहुत ज़्यादा हैवी सा है थोड़ा सा ये, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। तो इसका केमिकल नेम और स्ट्रक्चर हमारे इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन कुछ बच्चे करना चाहते हैं तो मैंने यहाँ पे दे दिया है। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं, यूएस की बात करें तो treat schizophrenia, bipolar disorder, depression, खत्म कहानी। Stability disorder, sorry storage condition की बात करें, रूम टेम्परेचर मत भूलना, टेम्परेचर लगभग यही रहता है। Store in moist and damp areas में नहीं होना चाहिए। कीप अवे फ्रॉम लाइट, बड़ा कॉमन है, डायरेक्ट सनलाइट हमें नहीं लेनी है। फॉर्मुलेशन टैबलेट की फॉर्म में है और ब्रांड नेम क्या है, लतूड़ा। किसके फॉर्म में है? टैबलेट की फॉर्म में है और ब्रांड नेम क्या है, लतूड़ा के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। तो देखा पहला लेक्चर, यानी कि एक बात समझ लो, ये लेक्चर कितनी जल्दी खटाक से खत्म हो गया। कुछ लोग खटाक से बंद कर देंगे इसको। सुन लो मेरी दो बातें सुन लो। अगर बेसिक क्लियर हो गया है, जैसे कि हमने एंटीसाइकोटिक में स्टार्टिंग में क्या किया था, मैंने लिखा था माइंड नर्चरिंग पॉइंट, माइंड को Nurture करा ना उसने, मतलब समझाया कि क्या है बाइपोलर डिसऑर्डर, क्या है हेलुसिनेशन, क्या है सीजोफ्रेनिया क्या है, ठीक है ना। जब वो चीज क्लियर हो गई है तो बाकी चीजें समझ में आ रही है इजीली। तो इसी तरीके से अपने माइंड को कुछ अच्छी चीजें, कुछ खास पॉइंट से Nurture कर लो, उनको दिमाग में सेट कर लो। उसके बाद बहुत सारी चीजें कॉमन होती हैं किसी एक, जब हम टॉपिक को पढ़ रहे हैं, जैसे ये एंटीसाइकोटिक है, ड्रग्स के नाम याद कर लो, केमिकल नेम और स्ट्रक्चर थोड़ा याद करना पड़ेगा, अदरवाइज बाकी चीजों में लगभग लगभग चीजें सेम होती हैं, बहुत इजीली एग्जाम में लिख सकते हो, बहुत टफ नहीं है। बच्चा सोचता पता नहीं कितना करना पड़ेगा। टोटल अगर स्टार वाले काउंट करोगे तो मेरे ख्याल से साठ सत्तर होंगे, ठीक है। दो दो निकाल के अलग कर लो, उनके नाम रोज करना स्टार्ट करो। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो ठीक है, क्या करना है, लिख करके प्रैक्टिस करनी है, इससे ज्यादा और कुछ नहीं करना है, सब हो जाएगा। थोड़ा सा दिमाग लगा करके लॉजिकली पढ़ना है और कुछ नहीं है। क्लियर है? पढ़ोगे, रिवाइज करोगे, गुड, ऑल the best.